Good evening AOCians, welcome to AOC YouTube channel. मैं उम्मीद करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे। आइए शुरू करते हैं आज का पोस्ट मार्केट एनालिसिस। डेट है सिक्सटीन October, एक्सपायरी है सेवनटीन October. चलिए शुरू करते हैं सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट पे देखते हैं क्या दिख रहा है अपने को। नौ बज के पंद्रह मिनट पे अपने को दिख रहा है पच्चीस हजार पे सपोर्ट है सिर्फ और सिर्फ ओआई के कारण। अभी सुबह सुबह का ओवरव्यू है जिसकी वीकनेस अपने को डाउन साइड पे दिख रही है। रेजिस्टेंस क्या है? रेजिस्टेंस है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड का, उसकी वीकनेस अभी के लिए अपने को नीचे भी दिख रही है और ऊपर भी दिख रही है। अभी डा, डाटा जो है सुबह मॉर्निंग का है तो थोड़ा वेट करेंगे, डाटा को प्रिपेयर होने देंगे। नाइन थर्टी तक हम डाटा को बनने देते हैं, उसके बाद लेवल ड्रॉ करके तभी हम ट्रेड करते हैं। अभी दस सेकेंड आगे बढ़ा के देखते हैं कि वॉल्यूम कहाँ पे एंट्री ले रहा है। अभी के लिए देखिए तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे ही ओ आई है, साथ में उसका साथ देने के लिए वॉल्यूम भी सपोर्ट साइड में वहीं पे ओपन हुआ है। साथ साथ रेजिस्टेंस पे क्या दिख रहा है? रेजिस्टेंस पे दिख रहा है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे वॉल्यूम ने एंट्री ली, उसकी वीकनेस अभी के लिए नीचे दिख रही है। ओआई और वॉल्यूम दोनों की वीकनेस हमें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड वन हंड्रेड पे देखने को मिल रही है। अब थ्री मिनट्स डाटा आगे बढ़ा के ओआई चेंज की एंट्री देखते हैं, क्योंकि ओआई चेंज का डाटा हर तीन मिनट पे अपडेट होता है। आगे चलते हैं, नौ अठारह पे अपने को क्या दिख रहा है? सपोर्ट अब तीनों के कारण है, वॉल्यूम, ओआई और ओआई चेंज के कारण, जिसके अंदर से ओआई की नीचे वीकनेस खत्म हो रही है। अगर ओआई चला भी जाता है तो वॉल्यूम और ओआई चेंज के कारण सपोर्ट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे अपने को बरकरार बना हुआ दिख रहा है। साथ साथ रेजिस्टेंस क्या दिख रहा है? रेजिस्टेंस पे दिख रहा है वॉल्यूम और ओआई चेंज के कारण पच्चीस हजार पे बना है, और जो कि पच्चीस हजार सौ पे उसकी वीकनेस दिख रही है। किसकी? वॉल्यूम की। अगर ये चला भी जाता है, ओआई चेंज की अभी तक ऊपर कोई वीकनेस नहीं है, तो मार्केट पच्चीस हजार से ऊपर अभी के लिए नहीं दिख रहा। ये डाटा सुबह मॉर्निंग नौ बज के अट्ठारह मिनट का है, तो अभी डाटा को प्रिपेयर होने देंगे। अभी डाटा अच्छे से स्टेबल नहीं होता। हम जो ये शिफ्टिंग है ये नाइन ट्वेंटी के बाद हम देखते हैं, लेकिन एक डाटा की स्टोरी बनाने चल रहे हैं। आफ्टर नाइन ट्वेंटी हम इसको, इसकी जो शिफ्टिंग है उसको भी मानेंगे और साथ साथ नाइन थर्टी के बाद हम ट्रेडिंग करनी शुरू करेंगे। पहले नाइन थर्टी पे लेवल ड्रॉ करेंगे, फिर ट्रेड करेंगे। नो लेवल नो ट्रेड। अभी के लिए क्या दिख रहा है अपने को? ऑल ओवर ट्रेंड जो है आज मार्केट का सिक्सटी थ्री परसेंट बेरिश की साइड पे दिख रहा है, तो हो सकता है आज का ट्रेंड मार्केट का बेरिश साइड पे जाता हुआ हम देख सकते हैं। अब तीन मिनट डाटा आगे बढ़ा के देखते हैं स्टोरी में क्या कुछ चेंज आया है या नहीं। अभी के लिए देखा जाए नाइन ट्वेंटी वन पे सेम सिनेरियो, कोई चेंज नहीं। आगे चलते हैं, अभी भी कोई चेंज नहीं, सपोर्ट स्ट्रॉन्ग है, रेजिस्टेंस की वीकनेस ऊपर दिख रही है। एक बार चेक करते हैं इंक्रीजिंग है डिक्रीजिंग है, जो कि अपने को दिख रही है कि डिक्रीजिंग है। तो अपने लिए दिख रहा है कि रेजिस्टेंस ऊपर अभी जाना नहीं चाह रहा और सपोर्ट नीचे आना नहीं चाह रहा। एक चीज दिख रही है कि रेजिस्टेंस में पच्चीस हजार पे ना, पच्चीस हजार के आसपास तो नहीं, पच्चीस हजार पांच सौ पे वीकनेस दिख रही है। किसकी? वॉल्यूम की। एक बार चेक कर लेते हैं इंक्रीजिंग है डिक्रीजिंग है। वॉल्यूम यहाँ पे अभी के लिए इंक्रीज करता हुआ दिख रहा है। अगर वॉल्यूम यहाँ से यहाँ चला भी जाता है, ओआई चेंज के कारण डिस्टेंस अपना ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे अभी के लिए हमें दिख रहा है। आगे चलते हैं, लेकिन ये ध्यान में रखेंगे डाटा सेम है, कोई फर्क नहीं है।
9:30 पे आते आते अब क्या दिख रहा है अपने को? 9:30 पे हमें दिख रहा है सपोर्ट अभी भी स्ट्रॉन्ग है तीनों के कारण। कहाँ? वॉल्यूम, ओआई और ओआई चेंज के कारण 25,000 पे सपोर्ट अपने लिए स्ट्रॉन्ग है, जिसकी नीचे तो कोई वीकनेस है नहीं, ऊपर भी अभी कोई खास वीकनेस नहीं आई। अब एक चीज जो देखने वाली है रेजिस्टेंस पे, रेजिस्टेंस अभी के लिए किसके कारण दिख रहा है अपने को? अपने को रेजिस्टेंस दिख रहा है वॉल्यूम और ओआई चेंज के कारण। क्या इन दोनों में से किसी की वीकनेस अगर ऊपर जाएगी तो रेजिस्टेंस जाएगा? बिल्कुल, अगर इन दोनों में से कोई एक जाएगा तो तो नहीं जाएगा रेजिस्टेंस, क्योंकि एक अभी भी खड़ा है। पर अभी क्या दिख रहा है, अगर दोनों की वीकनेस ऊपर जाती हुई दिखेगी तो हमारे लिए रेजिस्टेंस शिफ्ट होता हुआ दिखेगा। पहले चेक करते हैं यहाँ पे वीकनेस बढ़ रही है या नहीं अभी के लिए। अगर अभी के लिए यहाँ देखें हम, वॉल्यूम तो यहाँ इंक्रीजिंग में नहीं है। ओआई चेंज क्या कर रहा है, ओआई चेंज इंक्रीज कर रहा था, वो भी अभी के लिए स्टेबल होता हुआ दिख रहा है। एक ऊपर पच्चीस पाँच सौ पे वीकनेस दिख रही है, ये भी चेक कर लेते हैं क्या दिख रही है। अगर अभी के लिए देखें तो अपने को दिख रहा है वॉल्यूम इंक्रीज अभी भी कर रहा है लगातार, ओआई ये भी इंक्रीज कर रहा है, ओआई चेंज ये भी अभी के लिए इंक्रीज करता हुआ दिख रहा है। यानी अपने को हम, अब हमें ये समझ आ रहा है कि सपोर्ट जो है हमारा स्ट्रॉन्ग बना हुआ है और रेजिस्टेंस ऊपर की साइड पे वीक करता हुआ दिख रहा है। इस सिचुएशन, इस सिचुएशन में अपने लिए क्या बढ़िया रहेगा, हम इस सिचुएशन में हमेशा कॉल के बारे में ही सोचते हैं, ठीक है। अब एक काम करते हैं, 9:30 हो चुका है, पहले लेवल ड्रॉ कर लेते हैं फिर हम आगे चलेंगे। 25,000 का अभी के लिए लेवल क्या दिख रहा है, 24975 का अपने को सपोर्ट दिख रही है इसकी, ठीक है। रेजिस्टेंस क्या दिख रहा है, 25,024। साथ साथ 25,050 का भी ड्रॉ कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि अभी के लिए मार्केट रेजिस्टेंस जो है वो शिफ्ट होता हुआ ऊपर दिख, देख पा रहे हैं, तो साथ साथ ये भी एक बार ड्रॉ कर लेते हैं। अब अपने को अभी मार्केट अभी, अभी इस सिनेरियो के हिसाब से मार्केट इन्हीं तीन लेवल में दिख रही है। अगर अपने लिए फेवरेबल कंडीशन क्या होगी अभी, अगर हमें सपोर्ट में मिल जाए तो हम कॉल के बारे में सोच सकते हैं। आगे चलते हैं, पहले 9:30 तक हम प्राइस को मूव करवा लेते हैं। 9:30 पे प्राइस ने मूव कर दिया है, अभी के लिए प्राइस बीच में चल रहा है, ना लेवल के इधर है ना लेवल के उस उस तरफ है, तो लेवल के आसपास आने देते फिर हम ट्रेड के बारे में सोचेंगे। आगे चलते हैं, मार्केट जस्ट लेवल पे आई, कितने बजे, 9:39 पे। चेक करते हैं कि अपने लिए कोई ट्रेड बन सकता था। अभी के लिए अपने को क्या दिख रहा है, सपोर्ट अभी भी स्ट्रॉन्ग अपने तरफ से बना हुआ है, तीनों के कारण, किसी की भी वीकनेस ऊपर नीचे अभी के लिए नहीं है। रेजिस्टेंस क्या कर रहा है, अगर रेजिस्टेंस को अभी देखें तो रेजिस्टेंस अपने को दिख रहा था अभी तक, हमें मॉर्निंग में दिख रहा था रेजिस्टेंस वॉल्यूम और ओआई चेंज का अभी थोड़ी देर पहले तक। अब क्या दिख रहा है, ओआई चेंज शिफ्ट कर गया कहीं इस जगह पे ऊपर। वॉल्यूम की भी वीकनेस अभी के लिए यहाँ भी दिख रही है और इस जगह पर भी दिख रही है। अगर हम थोड़ा चार्ट को नीचे करेंगे तो देखें तो यहाँ पे भी 75% दिख रहा है, यहाँ पे भी 76% अभी के लिए दिख रहा है। ओआई चेंज शिफ्टिंग दे चुका है, साथ साथ ओआई भी ऊपर जा रहा है। अब एक बार ये वाला ग्राफ चेक करते हैं 76 वाला और 75 वाला, अगर ये इंक्रीजिंग हुए तो रेजिस्टेंस ऊपर जाता हुआ हमें दिख रहा है, जो कि वॉल्यूम अभी भी इंक्रीज कर रहा है 25,100 पे, यानी वॉल्यूम यहाँ पे यहाँ जाने की कोशिश कर रहा है, और 25,500 पे यहाँ पे अभी के लिए वॉल्यूम नहीं इंक्रीज कर रहा। अगर वहां नहीं भी इंक्रीज कर रहा फिर भी मार्केट का अभी रेजिस्टेंस किसके कारण बचा है, सिर्फ वॉल्यूम के कारण 25,000 पे। मार्केट वैसे ही अपने रेजिस्टेंस से ऊपर अभी के लिए हमें दिख रहा है। अगर अभी के लिए अपने अपने को मार्केट यहाँ से यहाँ वॉल्यूम जाता हुआ दिख रहा है तो हमारे को क्या दिख रहा है, रेजिस्टेंस अभी के लिए प्रेशर कर रहा है मार्केट को अपसाइड का, तो मार्केट को बुलिश बना रहा है। ये दोनों वैसे ही जा चुके हैं, इनका चैप्टर तो अपने लिए खत्म हो गया। अब अपने लिए क्या सिचुएशन बनती है, अगर वॉल्यूम ऊपर जा रहा है तो मार्केट कितना ट्रेवल कर सकता है। अभी शिफ्टिंग तो नहीं दी ना इसने, जब तक ये पूरी शिफ्टिंग ना दे दे, सिर्फ वीकनेस दिखाए, तब तक मार्केट वीकनेस से जहां पे रेजिस्टेंस है या सपोर्ट है वहां से लेके रेजिस्टेंस की वीकनेस के 50% तक ही ट्रेवल करता है। अभी के लिए क्या दिख रहा है अपने को, रेजिस्टेंस कहां पर है, रेजिस्टेंस दिख रहा है 25,000 पे, राइट। और रेजिस्टेंस की वीकनेस कहां दिख रही है अभी के लिए अपने को, 25,100 पे। तो मार्केट अभी तक कहां जाने की क्षमता रखता है, इनका 50% जो है 25,050 के रेजिस्टेंस तक, बस उससे ऊपर मार्केट अभी के लिए जाने को नहीं दिख रहा और मार्केट वहीं पर खड़ा भी हुआ है। अब एक काम करते हैं, इस जगह पे अगर मार्केट ने, हमें तो ये दिख रहा है कि यहाँ पर रिजेक्शन लिया है, तो अगली कैंडल पे हम ट्रेड बनाएंगे। ऊपर का स्ट्राइक प्राइस चेक करते हैं, अगर हमें पुट लेना है तो चेक करते हैं, जो कि अभी के लिए अपने को बुलिश दिख रहा है। तो यहाँ से अब पुट का ट्रेड तो भी खैर नहीं लेंगे। मार्केट ऊपर जा रही है तो एक बार ऊपर का लेवल भी ड्रॉ कर लेते हैं। तो लेवल कितना आ रहा है, अब इस लेवल से हम इस लेवल से हम पुट तो अवॉइड कर रहे हैं क्योंकि ऊपर का स्ट्राइक प्राइस बुलिश है, पर कॉल क्या ऊपर जाके ऐसे करे तो हम रिटेस्ट करें तो हम कॉल ले सकते हैं, कॉल भी अवॉइड करेंगे जब तक इसकी शिफ्टिंग यहां से यहां ना हो जाए। क्यों? क्योंकि मार्केट अभी वीकनेस दिखा रही है, वीकनेस के अंदर वो 50% में ट्रेवल करती है, वहां तक वो कर चुकी है ट्रेवल। उसके ऊपर जाने के लिए एक तो यहाँ पे शिफ्टिंग हो जाए, दूसरा यहाँ की वीकनेस थोड़ी डाउन आए, तब हमारे लिए यहाँ से भी कॉल बन सकता है। सेफ कॉल कहां से बनेगा, 25,050 के सपोर्ट से। ठीक है जी, अब आगे चलते हैं। मार्केट बहुत देर से यहीं रिजेक्शन ले रही थी, अब क्लोजिंग वापस नीचे आके इसने दी कितने बजे, 9:57 पे। तो 10 बजे का एक बार डाटा चेक करते हैं। अभी के लिए अपने को क्या दिख रहा है, अब तो दिख रहा है भाई सपोर्ट तो अभी भी स्ट्रॉन्ग खड़ा है, नेक डाइस से अभी भी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। ये परसेंटेज अभी हमने चेक नहीं करी, ये चेक करेंगे। रेजिस्टेंस क्या कर रहा है, यहाँ पे जो वीकनेस बची थी खत्म, यहाँ की वीकनेस खत्म, वॉल्यूम जो बचा था वो यहाँ पे जा रहा था, अब वो भी 99% हो चुका है। 95 से अबव होते ही हम उसे 100% में मान लेते हैं। तो अभी के लिए रेजिस्टेंस क्या कर रहा है, अप साइड पर शिफ्ट कर रहा है। अपने लिए favourable condition golden golden chance क्या बनेगा कि हम 25,050 के सपोर्ट से मिले, हम वहां से कॉल के बारे में सोच सकते हैं।
अगर मार्केट अब इसके ऊपर निकल के वापस से रिटेस्ट करती है तो एक रिस्की कॉल के बारे में सोचा जा सकता है, पर ध्यान रहे रिस्की रहेगा। उसके लिए अपने को कंडीशन क्या चाहिए, नीचे का स्ट्राइक प्राइस बुलिश होना चाहिए, वो भी होगा, होना होना चाहिए। दूसरा, शिफ्टिंग होनी चाहिए अपने हिसाब से, वो भी अगर मिलती है। तीसरा, इसकी परसेंटेज जहां से वॉल्यूम शिफ्ट होकर ऊपर आया है उसकी परसेंटेज एटलीस्ट 95 93 से कम होनी चाहिए, तब हमारे लिए यहां से कॉल का ट्रेड बन सकता है। आगे चलते हैं, पुट तो अब अवॉइड करेंगे, पुट नहीं बनना चाहिए। मार्केट फिर से आई लेवल पे, पुट तो बनना नहीं चाहिए, पर फिर भी एक बार देख लेते हैं दस अट्ठारह पे कोई डाटा क्या पता चेंज हो गया हो। अब दस अट्ठारह पे अपने को क्या दिख रहा है, लगभग हमें दिख रहा है कि ये परसेंटेज जो यहाँ पे वॉल्यूम था वो यहाँ शिफ्ट हो गया और ये परसेंटेज भी अभी 93 पर आ चुकी है। अभी बस चेक करते हैं परसेंटेज घट रही है ना वाकई या बढ़ती आ रही हो, ये भी नहीं पता हमें। अगर अभी के लिए देखें तो वॉल्यूम डिक्रीज कर रहा है, तो भाई अगर आप ऊपर निकलता है तो हम वहां से भी कॉल के बारे में सोच सकते हैं। अभी के लिए हम 25,074 से भी कॉल के बारे में सोच सकते हैं और साथ साथ 25,025 से भी। आगे चलते हैं, मार्केट मार्केट आ गई नीचे इस जगह पे, क्या हम यहाँ से कॉल के बारे में सोच सकते हैं? 1039 पे चेक करते हैं, क्योंकि अपने लिए कंडीशन अच्छी खासी बुलिश थी तो हम रनिंग कैंडल में ले सकते हैं नहीं। अभी यहाँ से चेक करते हैं 1039 पे। 1039 पे अपने को क्या दिख रहा है? अभी के लिए 1039 पे हमें दिख रहा है कि मार्केट का रेजिस्टेंस ऊपर शिफ्ट कर चुका है, सपोर्ट अभी भी उसी जगह पे। चेक करते हैं सपोर्ट में कोई वीकनेस आई है। सपोर्ट अभी तक तो वीकनेस दिखा रहा है, वॉल्यूम दिखा रहा है इंक्रीज है, ओआई भी इंक्रीज कर रहा है और ओआई चेंज इंक्रीज किया, थोड़ा सा डिप आया, कोई खास फर्क नहीं है। पच्चीस हजार सौ चेक कर लेते हैं एक बार। पच्चीस हजार सौ पे वॉल्यूम स्टेबल हो चुका है, ओआई भी स्टेबल होकर थोड़ा डिक्रीज मोड में और ओआई चेंज भी डिक्रीज मोड में दिख रहा है, इंक्रीज करके स्टेबल होकर डिक्रीज मोड पे दिख रहे हैं अभी दोनों। अभी के लिए क्या दिख रहा है, सपोर्ट अपना पच्चीस हजार पे ही हमें दिख रहा है। अब रेजिस्टेंस क्या कर रहा है, रेजिस्टेंस को चेक करते हैं। ये वीकनेस 92% अभी भी उतनी ही दिख रही है, क्या ये घट रही है या बढ़ रही है? अभी के लिए देखा जाए तो वॉल्यूम घट जरूर रहा था, पर एक एक पोजीशन पे आके इस जगह पे ये स्टेबल होता हुआ हमें दिख रहा है। ठीक है, अगर ये स्टेबल होता हुआ दिख रहा है तो क्या इसका साथ देने कोई आ रहा है नीचे, ये भी चेक करते हैं। ओआई वो भी स्टेबल हुआ पड़ा है, ओआई चेंज ये तो इंक्रीज कर रहा है भाई, यानी पच्चीस हजार से क्या कर रहा है मार्केट, जो रेजिस्टेंस यहाँ से कभी छोड़कर ऊपर गया था वो वापस से थोड़ा थोड़ा इंटरेस्ट वॉल्यूम का भी आ रहा है, साथ साथ ओआई चेंज का भी इंटरेस्ट यहाँ पे आता हुआ अभी के लिए हमें दिख रहा है। ओआई यहाँ पे स्टेबल ही है, अगर इसको घटना चाहिए था और तभी हमारे लिए बढ़िया बन सकता था, पर अगर इन तीनों में से कोई एक भी नीचे आने की कोशिश कर रहा है तो मार्केट के लिए क्या हम यहाँ से कॉल का ट्रेड बना पाएंगे? हम कहाँ खड़े हैं, 25,050 के सपोर्ट पर, तो हम यहाँ से कॉल का ट्रेड तो नहीं बनाएंगे। क्यों? क्योंकि हम खड़े हैं 25,000 के रेजिस्टेंस पे, जो कि 25,050 का सपोर्ट है। रेजिस्टेंस कह रहा है कि मैं 25,000 पर ही मार्केट को रखूंगा, यानी इसके ऊपर जाने नहीं दूंगा। रेजिस्टेंस की बात यह है, और हम कह रहे हैं कि हम इसके ऊपर ही कॉल बनाएंगे। तो हम गलत हो सकते हैं, मार्केट कभी गलत नहीं हो सकता, तो इसलिए हमारे लिए यहाँ से जो हम कॉल का ट्रेड बना रहे हैं अभी के लिए वो अवॉइड करेंगे। ठीक है जी, आगे चलते हैं। अब अब इस सिचुएशन में क्या बन सकता है, इस सिचुएशन में मार्केट का जो सपोर्ट था वो पहले बुलिश प्रेशर क्रिएट कर रहा था, अब वो भी एक एक जगह पे आके रुक गया है, नहीं कर रहा क्रिएट, पच्चीस हजार पे ही उसने उसने अपने आप को स्ट्रांग बना लिया है। रेजिस्टेंस जो ऊपर भाग रहा था वो वापस से अपना इंटरेस्ट नीचे की तरफ दिखा रहा है। तो मार्केट का सिनेरियो अभी के लिए क्या दिख रहा है, support strong, resistance S T B, तो प्रेशर क्या हुआ, बेरिश। अभी इस सिचुएशन में अपने को क्या मिल सकता है, अगर पच्चीस हजार पचास पे मार्केट वापस चली जाए तो हम पुट का ट्रेड ले सकते हैं। कॉल तो अब अवॉइड करेंगे, कॉल हमारी पच्चीस हजार से ही बनेगी। आगे चलते हैं, मार्केट वापस ऊपर निकली और फिर से नीचे निकल आई। आगे चलते हैं, अभी के लिए रीटेस्ट करेगी फिर देखते हैं। रीटेस्ट इसने ऊपर जाए क्लोजिंग दे दी, थोड़ा वेट कर लेते हैं। अब इसने दोबारा रीटेस्ट पे आई, कितने बजे, लगभग ग्यारह बज के छह मिनट पे। देखते हैं डाटा अपने कोई साथ था, ट्रेड लेने लायक था, अभी तक सुबह से कोई ट्रेड नहीं मिला अपने को। अब क्या दिख रहा है भाई, अभी के लिए तो हमें दिख रहा था रेजिस्टेंस सुबह से, सुबह कहीं यहाँ पे था, यहाँ से यहाँ गया, यानी पच्चीस हजार से पच्चीस हजार सौ पर गया था, उसने बुलिश प्रेशर मार्केट में क्रिएट किया था। अब वो क्या कर रहा है, वो इस जगह से वापस से यहाँ आने की कोशिश कर रहा है, यानी जहां से छोड़कर गया था वहीं पे वापस आने की कोशिश कर रहा है। इसको AOC के टर्म्स में कहा जाता है अनशिफ्टिंग। अनशिफ्टिंग का मतलब क्या हुआ कि जहां से वो गया था वहां ही से वापस, अगर वो यहां से छोड़कर गया था, राइट, उसका पुराना जो रिलेशन था वो यहां पर था, यहां से वो छोड़कर ऊपर गया, लेकिन यहां पे उसको नहीं, उसको ग्रैब कर पाया उस जगह को, इसलिए वो वहां से उसको वापस मार पड़ी तो नीचे आ गया। एग्जाम्पल के लिए समझते हैं, अगर कोई मोटा बंदा हो, उसको अगर बैलून पे या किसी जैसे ट्यूब के ऊपर ऊपर किया जाए यहाँ पर, ठीक है, और किसी रीजन से यहाँ तक आते आते वो ट्यूब फट जाए तो रेजिस्टेंस वापस से नीचे आ रहा है, यानी वो बंदा वापस से नीचे गिर रहा है। जब इस सिचुएशन में वापस नीचे गिरा तो उसका प्रेशर कितना तेज होगा गिरने का कि ये वाले सपोर्ट भी टूटने की क्षमता रखते हैं। इसलिए इस सिचुएशन को अनशिफ्टेड सिचुएशन कहा जाता है, क्योंकि रेजिस्टेंस गया, वहां नहीं रुक पाया, वापस इसलिए नीचे आ गया। ऐसा ही काम सपोर्ट में भी हो सकता है, ऐसे काम रेजिस्टेंस में भी हो सकता है। अभी के लिए हमें ये चीज रेजिस्टेंस में देखने को मिल रही है। जब भी ऐसी सिचुएशन मार्केट में बनती है उस समय जैसे सपोर्ट रेजिस्टेंस ऊपर गया, वापस नीचे आया, इस सिचुएशन में सपोर्ट टूटने की क्षमता बहुत ज्यादा हो जाती है, और टूटते भी हैं, ऐसी बात नहीं कि टूटते नहीं है। तो अभी के लिए अपने लिए क्या सिचुएशन बेस्ट बेस्ट सिचुएशन क्या रहेगी कि अगर हमें 25,774 पे मिल जाए रेजिस्टेंस पे तो हम वहां से पुट के बारे में सोचेंगे। अगर twenty five thousand, twenty five thousand के रेजिस्टेंस में मिल जाए, वहां से सिर्फ रिस्की पुट के बारे में सोचा जा सकता है, बस। इसके अलावा अभी के लिए कुछ नहीं। वेट करना चाहो तो 25,074 पे वेट कर लो, वरना यहाँ से भी लिया जा सकता है। लेकिन ध्यान रहे ये उसी की तरह रिस्की है, जैसे यहाँ पे रिस्की था पर यहाँ पे तो वीकनेस अपने लिए पूरी कंप्लीट नहीं हुई थी, अभी के लिए यहाँ पे भी कंप्लीट नहीं है, शिफ्टिंग होगी ऊपर से परसेंटेज डाउन होगी तब ज़्यादा बढ़िया रहेगा। अब एक काम करते हैं, ऊपर का इसका स्ट्राइक प्राइस चेक करते हैं, क्या ये अलाउ करता है इसे लेने के लिए। ये तो अच्छा खासा कह रहा है मैं बेरिश हूँ, तो ये तो कह रहा है ले लो। सुबह से ऑल ओवर ट्रेंड मार्केट का बेरिश हमने देखा था और अभी के लिए क्या कर रहा है वो भी चेक कर लेते हैं। ये भी बेरिश है, ये भी कह रहा है ले लो। तो यहाँ से हम पहला पुट का ट्रेड अपना आज का पहला पुट का ट्रेड, ध्यान रहे रिस्की है क्योंकि हमारे लिए सेफ रहेगा 25,074 से ही, यहाँ से थोड़ा सा रिस्की रहेगा, ठीक है जी। अपने रिस्क को ध्यान में रख के यहाँ से ट्रेड हम करेंगे। जो सेफ ट्रेडर हैं वो 25,074 का वेट कर सकते हैं। आगे चलते हैं, मार्केट ने जस्ट अगली ही कैंडल पे पूरा टारगेट दे दिया, दो, दो तीन कैंडलों में। अभी के लिए अपने को क्या दिख रहा है, सपोर्ट स्ट्रॉन्ग है। मार्केट का एक हमारा रूल था, हम हमेशा यही कहते हैं, ये उसी का एक रूल है, हम इसको जो बार बार रिकॉल करते हैं, जब भी सपोर्ट स्ट्रॉन्ग हो या रेजिस्टेंस स्ट्रॉन्ग हो, मार्केट फर्स्ट टाइम आएगी, हम उसके अंदर कुछ भी ना देख के वहां से एक बार कॉल या पुट का ट्रेड ले सकते हैं। लेकिन बस उसकी एक ही लिमिटेशन है कि वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, उसके नीचे कोई वीकनेस या ऊपर कोई वीकनेस नहीं होनी चाहिए। जैसे सपोर्ट है उसके नीचे कोई वीकनेस नहीं, रेजिस्टेंस है उसके ऊपर कोई वीकनेस नहीं होनी चाहिए। अब इस, इस टाइम फ्रेम पे चल के देखते हैं क्या हम रनिंग कैंडल में ट्रेड ले सकते थे इस वाले में। अभी के लिए तो सपोर्ट स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, सपोर्ट में कोई वीकनेस नहीं है, तो यहाँ से एक कॉल का ट्रेड तो बनता है भाई, रनिंग कैंडल में भी बनता है क्योंकि सपोर्ट स्ट्रॉन्ग है, चाहे 50% तक ही जाएगा मार्केट पर जाता जरूर है ऊपर अपना प्रॉमिस कंप्लीट करने। आगे चलते हैं, अब यहाँ पे देखते हैं क्या इस कैंडल पे निकल जाना चाहिए था 1124 पे। 1124 पे कह रहा है क्योंकि हमने पहले अभी ये थ्योरी जो डिस्कस करी अनशिफ्टिंग वाली, उसके हिसाब से ये टूटना चाहिए था, और अगर इसमें वीकनेस आएगी तो ये टूटेगा। अब इसमें वीकनेस अभी तक तो कोई थी नहीं, पर अभी के लिए वीकनेस दिख रही है, चेक करें जो कि अच्छी खासी वीकनेस दिख रही है। क्या वीकनेस दिख रही है? ओआई चेंज अच्छा खासा इंक्रीज कर रहा है, ओआई भी इंक्रीज कर रहा है और वॉल्यूम भी इंक्रीज करता हुआ दिख रहा है। अभी के लिए अब जो यहाँ पे मार्केट ने हमें एक मौका दिया था कि आप थोड़े बहुत चाहे प्रॉफिट में हो, यहाँ पे निकल जाना चाहिए। इस कैंडल पे कितने बजे कैंडल है लगभग, ये कैंडल है 1124 की, यहाँ पे अपने को हम निकल सकते हैं 20 पॉइंट्स के एसएल को ना लेके कॉस्ट टू कॉस्ट हम निकल सकते हैं। आगे चलते हैं, अब इस सिचुएशन में क्या मार्केट निकल चुकी है नीचे, प्रेशर वैसे रेजिस्टेंस की तरफ से बेरिश है, सपोर्ट भी अब एसटीबी होता हुआ दिख रहा है। तो अब मार्केट कहां तक जाने की क्षमता रखती है अभी के हिसाब से 950 के सपोर्ट तक। तो 950 का सपोर्ट ड्रॉ करते हैं जो कि कितना आ रहा है 928 लगभग। अगर मार्केट वापस से रीटेस्ट करती है अपने लिए, यहाँ पे हमें रीटेस्टिंग मिलती है, हम यहाँ से पुट का ट्रेड लेंगे, जरूर लेंगे। आगे चलते हैं, लेकिन वेट करेंगे रीटेस्टिंग का, क्योंकि सपो अब यहाँ पे आया नीचे, लेवल को टच करने देते हैं, लेवल के नीचे निकल गई मार्केट। अभी फिर से चौबीस नौ सौ का भी साथ साथ लेवल ड्रॉ कर लेते हैं पहले, ठीक है जी। और टाइम देखते हैं कितने बजे का ये है, 11:40 फाइव। जब तक शिफ्टिंग नहीं होती मार्केट पूरा नीचे नहीं जाएगा। अभी के लिए अपने को क्या दिख रहा है, मार्केट का ओआई चेंज के कारण शिफ्टिंग नीचे आ चुकी है। क्या इसका साथ देने के लिए ओआई और वॉल्यूम आ रहे हैं? एक बार चेक करते हैं। ये भी अच्छे खासे अभी के लिए तो इंक्रीज कर रहा है, वॉल्यूम भी इंक्रीज कर रहा है, ओआई भी इंक्रीज करता हुआ दिख रहा है। अपने लिए सेफ पुट कहाँ से हम बना सकते हैं? Two four nine seven five से अगर मिलेगा हम वहां से पुट के बारे में सोच सकते हैं अभी के लिए इस सिचुएशन के हिसाब से। क्यों? क्योंकि अभी के लिए ओआई चेंज ही उतरा है, साथ साथ वॉल्यूम और ओआई भी उतर रहे हैं। अगर इनकी वीकनेस दिख रही है, जो सेफ ट्रेडर है वो 975 से बना सकता है, जो रिस्की है वो 928 से ले सकता है, लेकिन वेट करे रीटेस्ट का। आगे चलते हैं। मार्केट ने रीटेस्ट तो करा ही नहीं, रीटेस्ट के जो अगली कैंडल आई वो उसने ऊपर क्लोजिंग दे दी, तो हमारे लिए अभी तो कोई ट्रेड नहीं बनता। आगे चलते हैं। मार्केट बीच में घूमती रह रही है अभी तो, मार्केट लगभग बीच में घूमी है कितनी देर तो आज। जब तक किसी लेवल के पास नहीं आएगी हम कोई भी ट्रेड के बारे में नहीं सोच सकते। इस लेवल पे आई है एक बज के छह मिनट पे, चेक कर लेते हैं। अब इस लेवल इस, इस टाइम पे अपने को क्या दिख रहा है अभी के लिए? अभी का सिनेरियो क्या कर रहा है मार्केट का? रेजिस्टेंस शिफ्टेड हुआ है डाउन साइड पे, अपने लिए बेरिश प्रेशर है रेजिस्टेंस का। सपोर्ट क्या कर रहा है? सपोर्ट की तरफ से अपने को दिख रहा है कि सपोर्ट एसटीबी हुआ था। अब इसकी परसेंटेज चेक करते हैं अभी के लिए। वॉल्यूम अभी भी इंक्रीजिंग है, ओआई भी इंक्रीजिंग है, ओआई चेंज हंड्रेड परसेंट हो चुका है, यानी अपने लिए अभी यहाँ से पुट का ट्रेड बन सकता है। एसटीबी है, सपोर्ट एसटीबी है, रेजिस्टेंस भी अभी डाउन साइड पे शिफ्टिंग हुई है। साथ साथ अपने को और मतलब कॉन्फिडेंस करने के लिए क्या रेजिस्टेंस भी नीचे प्रेशर क्रिएट कर रहा है अभी के लिए? ये भी अच्छा खासा प्रेशर क्रिएट कर रहा है, तो अपने लिए रेजिस्टेंस भी प्रेशर क्रिएट कर रहा है, सपोर्ट भी डाउन साइड पे आ रहा है। अगर हम सब, अगर हम रेजिस्टेंस से ट्रेड ले रहे हैं तो ऊपर वाला स्ट्राइक प्राइस हमें क्या चाहिए? बेरिश। तो ये भी बेरिश है अभी के लिए, अभी के लिए बेरिश है। बहुत छोटा सा एक इसमें आया है इंक्रीमेंट। अब चेक करते हैं क्या ये, ये इंक्रीमेंट वाकई इंक्रीमेंट अप, अपने लिए थोड़ा डराने वाली बात है या नहीं। इसको कैसे चेक करेंगे? कॉल राइटर और पुट राइटर की कंडीशन देख के। अपने को अभी के लिए क्या दिख रहा है, ये जो ग्रीन कैंडल्स बनी है उनके कारण कॉल राइटर का एसएल हिट हुआ। क्या पुट राइटर उसके मुकाबले आए? उन्होंने कोई ऐसी एंट्री करी ऊपर या कोई ऐसे या कोई ऐसे एंट्री करी? अभी तक कोई एंट्री पुट राइटर में नहीं हुई, यानी ये जो, ये जो ग्रीन कैंडल्स बनी है ये आगे अभी के लिए फॉलो थ्रू नहीं मिलने वाला, इनका फॉलो थ्रू नहीं करेंगी। क्यों? क्योंकि अभी के लिए जो मार्केट को ऊपर ले जाते हैं वो अभी तक राइटर नहीं आए। ये सिर्फ जो बन, ये जो आया डिप आया है और वो इसी इन दोनों के कॉम्बिनेशन के कारण जो ब्लू लाइन अप हुई है वो इन्हीं के कारण हुई है कि कॉल राइटर भागा है और पुट राइटर अभी भी स्टेबल हमें दिख रहा है। तो अभी भी ये फॉलो थ्रू करने की क्षमता अभी नहीं दिखा रहा। ठीक है जी, तो यानी अभी भी अपने लिए प्रेशर बेरिश ही है। तो हम यहाँ से एक पुट का ट्रेड इनिशिएट करेंगे। टारगेट वही रहेगा अगले अगले लेवल तक का, एसएल रहेगा 20 पॉइंट्स का लगभग। आगे चलते हैं जी। मार्केट ऊपर निकली, बहुत देर हो गई, कम से कम पाँच मिनट दस मिनट बीत चुके हैं। मार्केट दोबारा रीटेस्ट करेगी तो देखूंगा क्या निकल जाना चाहिए या नहीं, या रुकना चाहिए। मार्केट लगभग रीटेस्ट करेगी कितने बजे? एक बज के तीस मिनट पे, बीस मिनट बाद। चेक करते हैं एक बार। अभी के लिए क्या सिनेरियो दिख रहा है?
अभी के लिए अपने को दिख रहा है कि जो रेजिस्टेंस है वो वही है, अपना बेरिश प्रेशर क्रिएट कर रखा है उसने। सपोर्ट की तरफ से बेरिश प्रेशर देखते हैं क्या इंक्रीज करा एसटीबी में या नहीं, परसेंटेज का क्या हालचाल है इसमें। अभी के लिए देखिए तो वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा था, अब स्टेबल होता हुआ दिख रहा है। ओआई क्या कर रहा है, ओआई इंक्रीज कर रहा था, अभी के लिए थोड़ा डिक्रीज होता हुआ दिख रहा है। ओआई चेंज हंड्रेड परसेंट है, यानी अभी के लिए जो दिख रहा है रेजिस्टेंस तो बेरिश प्रेशर क्रिएट कर चुका है। सपोर्ट क्या कर रहा है, सपोर्ट जो नीचे आने की कोशिश कर रहा था अभी के लिए वो नीचे आने की कोशिश करता हुआ रुकता हुआ दिख रहा है, थमता हुआ सा दिख रहा है। क्यों? क्योंकि वॉल्यूम जो इंक्रीज कर रहा था वो अब स्टेबल हो गया है और ओआई जो बढ़ रहा था वो अब डिक्रीज होना शुरू कर चुका है। एक बार 950 पे चेक करते हैं, 950 पे क्या हालचाल चल रहा है मार्केट का। 950 पे अगर देखें हम, वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है, ओआई भी इंक्रीज कर रहा है, राइट, ओआई चेंज भी इंक्रीज कर रहा है। अब ये ये थोड़ा सा जो है ना ट्रिकी क्वेश्चन है गेम। क्या है इसमें, वॉल्यूम और ओआई यहाँ पर बैठा है, ठीक है। ये अगर यहाँ इंक्रीज कर रहा है तो अपने लिए फायदे वाली बात है, हमारे लिए पुट का ट्रेड सेफ है। अगर ओआई चेंज यहाँ से यहाँ शिफ्ट करने की कोशिश कर रहा है तो ये अपने लिए थोड़ी सी टेंशन वाली बात है। क्यों? क्योंकि ओआई चेंज नीचे से बुलिश प्रेशर क्रिएट कर रहा है। वॉल्यूम और ओआई जो इतनी परसेंटेज उनकी खास नहीं है अभी भी, 55, 51.50 लगभग है परसेंटेज, कोई खास परसेंटेज नहीं है। लेकिन ये अगर नीचे आए ना आए चलेगा, लेकिन ये जो ऊपर जा रहा है ना, इसने जो बेरिश प्रेशर क्रिएट करना था वो अब 950 तक कर रहा है। लेकिन साथ साथ सपोर्ट जो जो 900 पे ओआई चेंज बैठा था ये भी अपने लिए 950 पर प्रेशर क्रिएट करता हुआ दिख रहा है। तो ये हम थोड़ा सा इसका अभी के लिए ध्यान रखेंगे। एक बार चेक कर लेते हैं, पच्चीस हजार पे तो कोई ओआई चेंज इंक्रीज नहीं कर रहा दोबारा, यहाँ पर भी इंक्रीज कर रहा है भाई, यहाँ पर भी इंक्रीज करता हुआ दिख रहा है। यानी एक बार चांस दे रहा है कि जिन्होंने फ्रेश एंट्री नहीं करी वो मत करो, जिन्होंने एंट्री ले रखी है वो थोड़े बहुत प्रॉफिट में निकल सकते हैं। तो अपने लिए हम क्या करेंगे, अपना एसएल कर देंगे कॉस्ट टू कॉस्ट। इस सिचुएशन में खड़े तो वैसे भी हम कॉस्ट टू कॉस्ट पे ही होंगे क्योंकि इतनी देर में डीके लग चुका है अच्छा खासा, फिर भी हम इस ट्रेड को यहाँ पे बंद करने की कोशिश कर सकते हैं। आगे चलते हैं ताकि हमारा एसएल सीमित रहे। आगे देखते हैं मार्केट ने अब क्या करा है, बहुत देर यहाँ पे खड़े होने के बाद एक पैंतालीस पे लगभग पंद्रह मिनट बाद दोबारा ऊपर क्लोजिंग दी है। चेक करते हैं एक बार अभी के लिए क्या सिचुएशन दिख रही है। अभी के लिए सिचुएशन दिख रही है रेजिस्टेंस की तरफ से बेरिश प्रेशर ही था, शिफ्ट होके पच्चीस हजार पे वो आ चुका है, स्ट्रॉन्ग बन चुका है। सपोर्ट क्या कर रहा है इधर से, सपोर्ट अभी भी वही पोजीशन में है, वॉल्यूम स्टेबल खड़ा है। ओआई में अब वीकनेस जो बढ़ रही थी अभी वो डिक्रीज होके पुराने हाई को नहीं ब्रेक कर पाई और अभी भी डिक्रीजिंग मोड पे ही दिख रही है अपने को। ओआई चेंज लगभग हंड्रेड परसेंट है। यहाँ पे कुछ दिख रहा था अपने को, ये चेक करते हैं ये क्या कर रहा है। यहाँ पे क्या दिख रहा है अपने को, वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है, कोई खास उसमें कोई एग्रेशन नहीं है, स्टेबिलिटी में है। ओआई इंक्रीज कर रहा है और ओआई चेंज जो कि अच्छा खासा अभी एग्रेशन से इंक्रीज कर रहा है। ओआई चेंज यहाँ से यहाँ जाने की कोशिश अभी के लिए करता हुआ दिख रहा है। अगर ओ आई चेंज ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है तो अपने लिए 950 के सपोर्ट से तो गोल्डन चांस है, अगर मिलता है तो हम कॉल के बारे में सोचेंगे। ठीक है जी, आगे चलते हैं, थोड़ा वेट करते हैं। और कैंडल निकल गई ऊपर, वो तो दिख ही रहा था, हम अच्छा हुआ टाइम से निकल गए पहले ही। टाइम हो गया दो बज के दस मिनट। अब यहाँ पे क्या दिख रहा है अपने को, यहाँ पे अपने को दिख रहा है मार्केट अभी के लिए रेजिस्टेंस पे आई है, रेजिस्टेंस लेकिन अभी जो शिफ्ट हुआ था नीचे वो वापस ऊपर जा चुका है। सपोर्ट की तरफ से अभी बुलिश प्रेशर दिख रहा है, रेजिस्टेंस अब मतलब ऊपर की तरफ भाग गया है ओआई के ओआई चेंज के कारण, और ओआई भी ऊपर भाग चुका है, वॉल्यूम के कारण रेजिस्टेंस बचा है। एक बार चेक करते हैं पच्चीस हजार सौ पे क्या वीकनेस इंक्रीज कर रही है, डिक्रीज कर रही है। अभी के लिए ये भी लगभग डिक्रीजिंग मोड पे ही है। तो अपने लिए एक तो टाइम ओवर हो चुका है, दो बज के दस मिनट हो गए हैं, हम ट्रेडिंग नहीं करते। अगर यहाँ पे अपने को मिलता है, अगर वापस दोबारा रिटेस्ट करती है, ऊपर का स्ट्राइक प्राइस अलाउ करता है तो हम ट्रेड के बारे में सोचेंगे, वरना अवॉइड करेंगे। आगे चलते हैं, दो बज के दस मिनट पे एक बार चेक कर लेते हैं ऊपर का स्ट्राइक प्राइस क्या कर रहा है। ऊपर का स्ट्राइक प्राइस अभी के लिए अलाउ नहीं कर रहा, वो तो दिखा ही रहा है कि मैं अभी के लिए बुलिश होता हुआ दिख रहा हूँ। और रेजिस्टेंस में भी कोई खास कोई बचा नहीं, सिर्फ वॉल्यूम बचा है। छुट्टी का टाइम वैसे ही हो चुका है, तो थोड़ा वेट करें तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। देखते हैं वैसे क्या करा मार्केट ने उसके बाद। दो तीस हो चुका है लगभग, यहाँ पे मार्केट ऊपर जा चुकी है, रिटेस्ट करेगी तो हम देखेंगे कोई ट्रेड के बारे में, लेकिन अभी कोई नहीं। दो तीस हो चुके हैं तो अपने लिए ट्रेडिंग टाइम ओवर हो गया है। आज के लिए अपने को कितने ट्रेड मिले लगभग, पहला ट्रेड मिला पुट का, जिसमें अच्छा खासा अपने को प्रॉफिट मिला है। अगर जिन्होंने इसको होल्ड किया होगा उनका यहाँ तक का टारगेट गया था। अगर ये वापस रिटेस्ट करती तो हम ट्रेड के बारे में सोच सकते थे। अभी के लिए पहला ट्रेड पुट का मिला जो कि टारगेट गया। दूसरा कॉल का ट्रेड मिला था स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का, उसके अंदर हमने कॉस्ट टू कॉस्ट निकाल दिया। तीसरा ट्रेड भी हमें पुट का मिला था, ये भी हम कॉस्ट टू कॉस्ट में निकल गए। ठीक है जी, क्योंकि सिचुएशन अपने लिए चेंज होती हुई दिख रही थी। अब एक काम करते हैं, क्रूड का एनालिसिस कर लेते हैं। क्रूड में हम 15 मिनट्स की कैंडल यूज करते हैं। अभी के लिए क्रूड क्या दिख रहा है, क्रूड देखते हैं पहले। क्रूड अभी के लिए दिख रहा है सपोर्ट 5900 पे है, जो कि अभी के लिए हमें स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। रेजिस्टेंस कहाँ दिख रहा है, रेजिस्टेंस दिख रहा है 6000 पे, उसकी वीकनेस दिख रही है 5900 पे। एक बार चेक करते हैं इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है। देखा जाए तो अभी के लिए रेजिस्टेंस 5900 पे कभी 100% आया था ओआई चेंज के कारण, लेकिन अभी के लिए वो शिफ्ट होकर मतलब वापस से वो शिफ्ट कर गया डाउन साइड पे, 5900 से 6000 पे चला गया और ये अपनी परसेंटेज है डाउन साइड पे आ गई, डिक्रीज कर रही है। साथ साथ ओआई भी इंक्रीज कर रहा है नीचे को और वॉल्यूम भी अभी के लिए इंक्रीज करता हुआ दिख रहा है। अपने लिए मार्केट का सिनेरियो क्या बन सकता है, अगर 5900 के सपोर्ट से मिल जाए, जो कि ये five eight double six, five eight double six लग, ठीक है जी, और रेजिस्टेंस है 5921, ठीक है। ऊपर के भी लेवल ड्रॉ कर लेते हैं 6000 के, जो कि आ रहे हैं 5971 और ऊपर का सिक्स सिक्स जीरो वन सिक्स लगभग, ठीक है जी। अपने को अभी के लिए सिचुएशन क्या दिख रही है, अगर मार्केट हमें सपोर्ट पे मिल जाए हमारे लिए सेफ कॉल के बारे में सोचा जा सकता है, क्योंकि सपोर्ट स्ट्रॉन्ग है। तो 6000 के रेजिस्टेंस में दिख जाए हम वहां से पुट के बारे में सोच सकते हैं। तीसरी बात, अभी के लिए रेजिस्टेंस यहाँ पे शिफ्ट हुआ था ओआई चेंज के कारण, वापस से ऊपर चला गया है, लेकिन परसेंटेज अगर देखी जाए तो अभी दोबारा से इंक्रीज करती हुई दिख रही है।
इंक्रीमेंट में है। ओआई भी इंक्रीज कर रहा है लगभग, और ओआई और वॉल्यूम भी इंक्रीज करता हुआ दिख रहा है, यानी रेजिस्टेंस जो है अभी भी बेरिश प्रेशर क्रिएट कर रहा है। हमारे लिए पुट का ट्रेड कहाँ से बन सकता है? रेजिस्टेंस 6000 के रेजिस्टेंस से, साथ साथ 5950 के रेजिस्टेंस से भी हम पुट के बारे में सोच सकते हैं। 5900 के सपोर्ट से हम सिर्फ अभी कॉल के बारे में ही सोचेंगे। ठीक है जी, क्रूड का अभी तक का यही एनालिसिस था। अभी टाइम हो रहा है, चार बज के पंद्रह मिनट, बाकी इसको हम ट्रेड करते हैं पाँच बजे के बाद, तब तक हमारा डाटा और स्टेबल हो जाता है। आज के लिए इतना ही था। मैं उम्मीद करता हूँ आपको पोस्ट मार्केट अच्छा लगा होगा। Thank you and please share, subscribe, like for more updates. Thank you.